हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आज की वीडियो में। आज की वीडियो में बात करेंगे जो कि मैंने आपके लिए हिंदी पेडागोजी के रिलेटेड 2011 से लेकर 2018 तक के जो क्वेश्चंस पूछे जा चुके हैं अब तक के टेट एग्जाम में, वो उसकी एक सीरीज लेके आया था, जिसकी मैंने आपको पहले वीडियोस प्रोवाइड करवा दी थी। आज हम कुछ इंपॉर्टेंट उसकी दूसरी वीडियो में बात करेंगे, तो इस वीडियो को आप एंड तक देखते रहेगा, आपको सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। तो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है दीपक, आप देख रहे हो DK Gupta online videos for government exam. चलिए शुरू करते हैं। तो आज का पहला क्वेश्चन देखिए क्या बोल रखा है कि प्राथमिक स्तर पर आप किस तरह की बाल साहित्य उचित समझते हैं। तो आप किस प्रकार की बाल साहित्य जो होती है वो प्राथमिक यानी कि एक से लेकर पांचवी क्लास के लिए होनी चाहिए। पहला, ऐसी साहित्य जिसमें शब्दों और घटनाओं का दोहराव हो, ऐसी जिसमें केवल कविताएं हो, केवल कहानियां हो, या ऐसे साहित्य जो प्रसिद्ध साहित्यकार द्वारा लिखा गया हो। तो देखो, जो आपके पहली क्लास से लेकर पांचवी क्लास यानी कि प्राथमिक अवस्था पर जो आपकी बाल साहित्य होनी चाहिए वो कैसी होनी चाहिए, वो ऐसी होनी चाहिए जिसमें शब्द और जो घटनाएं होती हैं जो कठिन हो उसका दोहराव होना चाहिए। तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट इसका बिल्कुल सही आंसर था। जब मैं आपको पेडागोजी करवा रहा था तो उसमें बाल साहित्य से रिलेटेड आपको एक चैप्टर करवाया था, उसमें सारे पॉइंट आपको मैंने करवाए थे। अगर आपने वो वीडियोस देखी होगी तो आपको पता होगा, नहीं देखी है तो डिस्क्रिप्शन में और चैनल में मैंने अलग से प्लेलिस्ट बना रखी है, वहां जाकर आप उस वीडियो को देख सकते हो। नेक्स्ट क्वेश्चन, बच्चों को बाल साहित्य उपलब्ध कराने से क्या लाभ है? पहला, पात्र का चरित्र चित्रण करने की कुशलता का विकास, श्रवण कौशल का विकास, नेक्स्ट लेखकों से परिचय, या चौथा बालक का विविधतापूर्ण भाषा सामग्री पढ़ने के अवसर देना। तो यहाँ पर देखो क्या बात करी जा रही है कि बच्चों को जो बाल साहित्य होती है वो उपलब्ध कराने का मेन मोटिव क्या होता है। तो बच्चों में विविधतापूर्ण भाषा है, क्योंकि बाल साहित्य में क्या होता है, बच्चे के अध्ययन करने का और बच्चे की भाषा जो विकसित करने के लिए उसको अवसर प्रदान किया जाता है। तो इस प्रकार की सामग्री को जिससे उनकी भाषा का विकास और अच्छा हो सके और तीव्र हो सके और उसको आगे विस्तारण कर सके, उसके लिए सामग्री पढ़ने के क्या किया जा रहा है, अव, अव, उनको अवसर दिया जा रहा है। तो ऑप्शन नंबर फोर्थ इसका बिल्कुल सही आंसर था। नेक्स्ट क्वेश्चन, कहानी, कविता, गीतों और नाटकों के माध्यम से बच्चे अपनी संस्कृति धरोहर से जुड़ते हैं, केवल मनोरंजन प्राप्त करते हैं, केवल मूल्यों का अर्जन करते हैं, या केवल अपनी तर्क शक्ति का विकास करते हैं। तो देखो, कहानी, कविता और गीतों और नाटकों के माध्यम से बच्चों के अंदर किस प्रकार की चीजें प्रवृत्ति विकसित होती है, अपनी संस्कृति धरोहर की से जुड़ते हैं। क्यों? क्योंकि कई कहानियां ऐसी होती है जो मानव के व्यवहार पर, मानव के अनुभव पर निर्भर करती है, और नाटक वगैरह जैसे कि महाभारत हो गया या फिर इस प्रकार के नाटक, रामायण हो गया, इस प्रकार के नाटक करवाकर बच्चे की जो संस्कृति होती है उससे जुड़ने के लिए उनको मौका दिया जाता है। तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट इसका बिल्कुल सही आंसर था। और दोस्तों अगर इसका आपको पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम ग्रुप पर मैं इसका पीडीएफ और व्हाट्सएप ग्रुप पर दोनों पर आपका मैं शेयर कर दूंगा। तो अगर आपने ग्रुप को ज्वाइन कर रखा है तो व्हाट्सएप ग्रुप की तो टेंशन मत लीजिए, आप टेलीग्राम ग्रुप पर ज्वाइन हो सकते हो। मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखा है, वहां जाकर आप उसमें ज्वाइन हो सकते हो, वहां पर जाकर आपको इसका पीडीएफ मिल जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन, मंजू आठवीं कक्षा को हिंदी पढ़ाती है, इस स्तर पर उसे किसके लिए प्रयास करना चाहिए? देखिए कौन से स्तर पर पढ़ाती हो, आठवीं कक्षा को, मतलब उच्च प्राथमिक स्तर को। तो किस प्रकार की उसकी प्राथमिकता किसको होनी चाहिए? पहला स्वस्वर पाठन, दूसरा साहित्य विधाओं का परिचय, चौ तीसरा अलंकार समझना या समझाना, और चौथा छंद समझाना। तो किस प्रकार की प्रवृत्ति होनी चाहिए आठवीं क्लास के लिए? तो ऑप्शन नंबर सेकंड इसका बिल्कुल सही आंसर होगा आपका, साहित्य विचारों का, आप साहित्य विचारों या विधाओं का परिचय करना, मतलब उस प्रकार की चीज़ें सिखाना जो जैसे कि मुंशी प्रेमचंद्र की या फिर अलग-अलग शीर्षकों की कहानी या कविताएं पढ़ाने के लिए उनको विधाओं के लिए परिचय कराना चाहिए। क्यों? क्योंकि बच्चा क्या हो गया, उच्च स्तर पर आ गया, बच्चा उच्च चीज़ें अब समझने के लायक हो सका है और हो चुका है। तो ऑप्शन नंबर सेकंड इसका बिल्कुल सही आंसर था। नेक्स्ट क्वेश्चन, पात्र पात्रिकाएं भाषा सीखने में, तो जो पात्र और पात्रिकाएं होती हैं उसमें भाषा जो सीखने में आपकी क्या होती है, जैसे कि समाचार पत्र हो गए या किसी प्रकार का आर्टिकल हो गया, तो उस चीज़ की चीज़ें आप जब इस्तेमाल करते हो तो वो एक भाषा सीखने में किस प्रकार की सहायता करती है आपको, किस प्रकार की वो चीज़ें होती है। पहला, बड़ों के पढ़ने की वस्तु है, दूसरा साधन है, तीसरा बाधक है, या चौथा त्रुटियों को बढ़ावा देता है। तो ध्यान रखिएगा, पात्र या पात्रिकाएं कोई भी ऐसी चीज जो भाषा सीखने में आपको मदद करती है, उसको विस्तारण देती है, वो क्या कहलाती है आपकी, साधन कहलाती है। तो ऑप्शन नंबर सेकंड इसका बिल्कुल सही आंसर था। नेक्स्ट क्वेश्चन, भाषा की कक्षा में समाचार पत्र या पत्रिकाओं का उपयोग यह सुनिश्चित करता है कि अगर आप कक्षा में समाचार पत्र या किसी प्रकार का मैगजीन का इस्तेमाल कर रहे हो तो किस प्रकार की क्या होगी उसकी प्रवृत्ति। पहला, शिक्षण सामग्री का उपयोग हो रहा है। दूसरा, बच्चों की भाषा पर समाचार पत्र पत्रिकाओं का प्रभाव पड़े। तीसरा, बच्चे को मुख्य शीर्षक याद रहे। या चौथा, बच्चे प्रमाणित लेख समाचार आदि पर भी अपनी प्रतिक्रिया देने की क्षमता रखते हैं। तो देखने से पता लग जाता है ऑप्शन नंबर फोर्थ इसका बिल्कुल सही आंसर होगा, क्योंकि समाचार पत्र और पत्रिकाएं ऐसी वस्तु होती हैं जिसमें बच्चे भी अपनी क्षमता के अनुसार उसमें प्रतिक्रिया देने के लिए, व्यक्त करने के लिए अपनी भावनाओं को उनमें समझ उत्पन्न होती है कि किस प्रकार की न्यूज़, किस प्रकार का किसकी भावनात्मक रूप से जुड़ना चाहिए और उनसे उसका क्या होता है, भाषा विकास भी होता है। तो ऑप्शन नंबर फोर्थ इसका बिल्कुल सही आंसर था। नेक्स्ट क्वेश्चन, हिंदी प्रयोग के विविध रूपों को जानने के लिए सर्वाधिक उपयोग साधन हो सकता है। तो सर्वाधिक उपयोग साधन क्या होगा? पहला, सुंदर ढंग से छपी पुस्तकें। दूसरा, उच्च स्तरीय लेखन सामग्री। तीसरा, बाल साहित्य का विविध उपयोग या शिक्षण की विविध का संपू-, ये विधियों का संपूर्ण ज्ञान। तो देखो, आपकी जो हिंदी प्रयोग होता है उसके विविध रूप को जानने के लिए सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट साधन आपका क्या होगा आपका, तो उच्च स्तरीय लेखन जो सामग्री होती है उस चीज़ की आपके पास है या उस प्रकार का जो साधन है उससे आपका सर्वाधिक आपको उपयोग मिलेगा। क्यों? क्योंकि आपको हिंदी प्रयोग में क्या करना है, विविध रूपों को जानना है, और विविध रूप आपको कहां पर मिलेंगे, उच्च स्तरीय लेखन वाली सामग्री में, जैसे कि विषय वस्तु वो भी कैसे उच्च स्तरीय के, हाई लेवल की बुकें जब मिलेंगी आपको, तभी आपको हिंदी के प्रयोग के लिए क्या कर सकते हो, विविध रूप का इस्तेमाल कर सकते हो। नेक्स्ट क्वेश्चन, बच्चों में पठन संस्कृति का विकास करने के लिए अनिवार्य है बाल साहित्य पठन हेतु प्रेरणा, दूसरा वर्तनी विन्यास का अभ्यास, तीसरा पठित सामग्री का लेखन अभ्यास, या चौथा कक्षा में मुख वाचन करने का अभ्यास। देखो करना क्या है, पठन संस्कृति का विकास करने के लिए आप इनमें से क्या अनिवार्य होना चाहिए, तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट बाल साहित्य का पठन हेतु प्रेरणा, क्योंकि बाल साहित्य द्वारा क्या पढ़ाया जाता है, क्या किस चीज़ की प्रवृत्ति आपके अंदर होती है, आपके अंदर अध्ययन यानी किसी चीज़ को पढ़ने के लिए लर्निंग की आपकी प्रवृत्ति विकसित होती है। तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट इसका बिल्कुल सही आंसर था। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्राथमिक स्तर पर बच्चे के लिए बाल साहित्य के चयन का मुख्य आधार क्या होना चाहिए? तो प्राथमिक स्तर पर बच्चों के लिए किस प्रकार की बाल साहित्य चुननी चाहिए? रंगीन चित्र, सरल जानकारी, छोटी रचनाएँ या रोचक विषय वस्तु। तो ऑप्शन नंबर फोर्थ इसका बिल्कुल सही आंसर होना चाहिए। इस प्रकार के होने चाहिए जिसमें रोचक विषय वस्तु हो, ऐसी विषय वस्तु हो जिसको देखकर बच्चे के अंदर पढ़ने की प्रवृत्ति बढ़े, पढ़ने की प्रवृत्ति उसमें और रुचि उत्पन्न हो। तो ऑप्शन नंबर फोर्थ इसका बिल्कुल सही आंसर था। नेक्स्ट क्वेश्चन, पॉल भाषा की कक्षा में अक्सर बाल साहित्य पढ़ते हुए नजर आता है, इसका संभावित कारण है। तो क्या हो सकता है? पहला, उसमें पढ़ने के प्रति ललक है। दूसरा, शिक्षक शिक्षा का शिक्षण जो होता है वो नीरस है, मतलब किसी काम का नहीं है, उसको अच्छा नहीं लगता है वो। तीसरा, उसे केवल कहानियां पढ़ने का शौक है या उसकी पाठ्य पुस्तक नीरस है, मतलब किसी प्रकार का ज्ञान उसको, उसको उससे प्राप्त नहीं मिलता है इसलिए। तो सही आंसर क्या होगा आपका? ऑप्शन नंबर फर्स्ट इसका बिल्कुल सही आंसर है, क्योंकि बाल साहित्य जब पढ़ते हैं उसका उपयोग करते हैं वो किस लिए करते हैं? आपके पढ़ने में रुचि उत्पन्न करने के लिए, आपके पढ़ने को ललक करने के लिए, आपकी लर्निंग को और एनहेंस करने के लिए। तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट इसका बिल्कुल सही आंसर था। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्राथमिक स्तर पर भाषा शिक्षण में बाल साहित्य का प्रयोग किया जाने के पक्ष में सार्वजनिक कारण है। तो सबसे उपयुक्त कारण क्या है आपके प्राथमिक स्तर पर बाल साहित्य का उपयोग करना? पहला, इसका प्रयोग बच्चों के भाषा अनुभव को विस्तार करता है। दूसरा, यह पाठ्य पुस्तक से बेहतर होता है। तीसरा, इन्हें पढ़ना अपेक्षाकृत सरल होता है या इन्हें पढ़ाने में शिक्षक को मजा आता है। तो सही आंसर जो होगा ऑप्शन नंबर फर्स्ट इसका बिल्कुल सही आंसर है, क्योंकि इसका प्रयोग बच्चों के भाषा अनुभव को विस्तार देता है। क्योंकि बाल साहित्य से बच्चे के अंदर क्या विकसित होता है, एक तो भाषा उसकी विविधता रूप होती है, उसको विस्तार मिलता है, और उसके साथ साथ में उसको अध्ययन करने में मतलब लर्निंग करने में आनंद आता है, उसको और एनहेंस करता है। तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट इसका बिल्कुल सही आंसर था।
नेक्स्ट क्वेश्चन, उच्च प्राथमिक स्तर पर हिंदी भाषा शिक्षण में सर्वव्यापी महत्वपूर्ण सामग्री है। तो उच्च प्राथमिक स्तर यानी कि आपका पाँच से ऊपर की क्लास में हिंदी भाषा शिक्षण के लिए सबसे महत्वपूर्ण सामग्री क्या है? पहला, अभ्यास पुस्तिका, बाल साहित्य, पाठ्य पुस्तक या अभ्यास पात्रिका। ध्यान रखिएगा, उच्च प्राथमिक स्तर की बात करी जा रही है, छोटे स्तर की बात नहीं करी जा रही है। ओके, तो उच्च स्तर में क्या इंपॉर्टेंट होती है? पाठ्य पुस्तक इंपॉर्टेंट होती है। तो ऑप्शन नंबर थर्ड इसका बिल्कुल सही आंसर था। नेक्स्ट क्वेश्चन, भाषा कक्षाओं में प्रदर्शित सामग्री केवल जब सजावटी हो जाती है, तो जो आपकी प्रदर्शित सामग्री होती है जो इंपॉर्टेंट होती है बच्चे के शिक्षण विकास को करने में, वो सजावटी जब हो जाती है जब वह सामग्री पाठ्य पुस्तक की ना हो, बच्चे उसे आते जाते देखते हैं, बच्चों को पढ़ना लिखना सीखने में उसका उपयोग नहीं होता, या वह बच्चे का अनिवार्यता कोई मूल्य ना सिखाए। तो ऑप्शन नंबर थर्ड इसका बिल्कुल सही आंसर है। कोई चीज़ जब सजावटी हो जाती है जिसका कब किसी का किसी प्रकार का कोई कार्य ना हो, किसी प्रकार का उसका इस्तेमाल ना हो, बस उसको क्या करते हैं, बच्चे का पढ़ने लिखने सिखाने में किसी भी प्रकार का उसका उपयोग नहीं किया जा रहा हो, तो जब उपयोगी नहीं हो रहा हो तो क्या होगी, वो एक सजावटी वस्तु ही होगी। तो ऑप्शन नंबर थर्ड इसका बिल्कुल सही आंसर था। नेक्स्ट क्वेश्चन, भाषा की कक्षा में विभिन्न संचार माध्यम जैसे कि मुद्रित और अमुद्रित का प्रयोग। अब ये मुद्रित और अमुद्रित क्या होती है, तो ध्यान रखिएगा मुद्रित वो चीजें जो प्रिंटेड है, मूर्त रूप से होती है, जैसे कि बुक्स, पत्रिकाएं, न्यूज़पेपर, वो सारी चीजें जो क्या होती है मूर्त रूप से होती हैं। और अमूर्त मतलब अमुद्रित क्या होती है, वो सारी चीजें जिसमें किसी भी प्रकार का कोई प्रिंट चीज नहीं होती है, जैसे कि प्रोजेक्ट्स हो गए, मॉडल्स हो गए, वो सारी चीजें किसमें कहलाती हैं आपकी, अमुद्रित में कहलाती हैं। ओके, तो उसका प्रयोग किस लिए किया जाता है भाषा की कक्षा में? पहला, शिक्षक को बाकी शिक्षकों से अलग और श्रेष्ठ सिद्ध करता है। दूसरा, भाषा शिक्षा की कर्तव्य निष्ठा को घोतक है। तीसरा, समावेशी कक्षा की आवश्यकताओं को पूरा करने में सहयोग देता है। या चौथा, बच्चों की भाषा के आकलन में अनिवार्य है। तो किस लिए इस्तेमाल किया जाता है? तो ऑप्शन नंबर थर्ड इसका बिल्कुल सही इस्तेमाल किया जाएगा। क्यों? क्योंकि समावेशी कक्षा में आवश्यकताओं को पूरा करने में सहयोग देता है। वो ऐसी चीजें हैं जिस प्रकार से बच्चा सीखना चाहे, जिस प्रकार से बच्चा करना चाहे, उस प्रकार से सिखाया जा रहा है, क्योंकि आपकी कक्षा कैसी है, समावेशी कक्षा है। तो ऑप्शन नंबर थर्ड इसका बिल्कुल सही आंसर था। नेक्स्ट क्वेश्चन, उपचारात्मक शिक्षण की सफलता मुख्यतः निर्भर करती है, तो किस पर निर्भर करती है? बच्चों की सामाजिक सांस्कृतिक पृष्ठभूमि पर, बच्चों की भाषा गतिविधियों की सूची बनाने पर, समस्याओं की पहचान करने पर, या समस्याओं के कारण की सही पहचान करने पर। तो ऑप्शन नंबर फोर्थ इसका बिल्कुल सही आंसर है। अगर उपचारात्मक शिक्षण की सफलता तभी आपकी निर्भर करेगी, एक तो आप समस्या की पहचान कर लो और उसके साथ साथ उसके कारण की भी पहचान कर लो। समस्या की पहचान करना आपकी उपचारात्मक का नहीं संरचनात्मक का होगा। अगर आप उपचारात्मक करते हो, मतलब आपने जब समस्या के पीछे का कारण भी ढूंढ लिया। समस्या है ये तो आपको सबको पता चल जाता है, लेकिन उस समस्या के पीछे कारण क्या है, उसके पीछे जो उसका रीजन है वो क्या है, अगर वो जान लेता है, वो समझ लेता है बच्चा, तो क्या है उसके अंदर उपचारात्मक शिक्षण की सफलता उसके ऊपर दिखाई दे रही है। तो ऑप्शन नंबर फोर्थ इसका बिल्कुल सही आंसर था। तो यही कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस थे आज की वीडियो में। तो टोटल आपके कितने में से कितने सही हुए नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स यानी कि आपके कमेंट बॉक्स में जरूर लिखकर बताइएगा, और पीडीएफ आपको मैं टेलीग्राम ग्रुप पर शेयर कर दूंगा, वहां से जाकर आप डाउनलोड कर सकते हो। ओके, ज्वाइन नहीं कर रखा तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने लिंक दे रखा है, वहां जाकर आप टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हो। ओके, तो दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो नीचे जाकर वीडियो को लाइक करना ना भूलिएगा। अगर आपके मन में वीडियो के रिलेटेड कोई भी डाउट हो, कोई भी क्वेरी हो तो नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा, मैं आपका रिप्लाई जरूर करूंगा। अगर आपने चैनल को अब तक Subscribe नहीं कर रखा तो जल्दी से Subscribe कर लीजिए और उसके साथ में जो बेल आइकन होगा उसको भी दबा दीजिएगा ताकि आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिलती रहे। तो आज की वीडियो में बस इतना ही, आपसे फिर मुलाकात होगी नेक्स्ट वीडियो में। जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।